गरियाबंद ज़िले के देवभोग ब्लॉक का बेलाट नाला इस समय उफान पर है, जिससे 36 गाँव का देवभोग केंद्र से संपर्क टूट चुका है। बावजूद इसके शासन प्रशासन नाले को बनाने में ध्यान नहीं दिया जा रहा। वहीं पंद्रह साल बीजेपी के शासनकाल में इस नाले की ओर ध्यान नहीं दिया गया, जबकि वर्तमान में कांग्रेस के शासनकाल को भी तीन साल पूरे हो गए हैं। इस नाले का सिर्फ़ भूमि पूजन करके छोड़ दिया गया है। वहीं गाँव का देवभोग केंद्र से संपर्क टूटने में सबसे ज़्यादा नुकसान विद्यार्थियों का हो रहा है और बारिश जहाँ एक तरफ़ आफत बनती जा रही है तो वहीं जो बेलाट नाला है वो उफान पर है और ऐसे में छत्तीस गाँव से संपर्क टूट चुका है और जिस वजह से लोगों को भारी परेशानी हो रही है। ऐसे में सबसे ज़्यादा जो नुकसान है वो स्कूली छात्रों का हो रहा है, क्योंकि उनकी पढ़ाई का नुकसान हो रहा है। वो अपने स्कूलों को नहीं जा पा रहे और ऐसे में उनकी पढ़ाई का भी काफ़ी नुकसान हो रहा है।